गाली दो, क्यों दोगे आप, आपको गाना से मज़ा लेना है, आप गाने से मज़ा लेजीए, आप किसी की पोस्टर चेंज कर देते, उस गाने में ऐसे क्या बात है, अगर मुझे किसी को तार्गेट करना होता, तो मैं सुरू से नाम लेता, लास्ट में हर आदमी का हर राइ इनसान को तार्गेट करें, और आप भजपुरी के नाम पे क्यों इसे गंदी काम कर रहे हो आप लोग, गाने का मतलब कुछ और होता है, आप लोग कहीं और जोड़ते हो, आप जिस आदमी का नाम जोड़ रहे हो, उस आदमी को मैं भगमान की तरह मानता हूँ, उस आदमी नमर फेस्बुक पर भाई और यह जादा लोग नहीं है, पचीस उधर होंगे, पचीस इधर होंगे, जो कि आसमाजिक तत्व वाले चीज़े लोग हैं, यह बे मतलब की बिबाद को बढ़ावा दे रहे हैं, फाल्तु के बिबाद पैदा कर रहे हैं, पोस्टर कुछ और हो के लिए बहुत कुछ किया है यार, और आप मैंने आज फेस्बुक देखा और इतने टाइप की गंदी-गंदी चीजी, क्यों यार, आप गाने को गाने के हिसाब से लो ना, मैं आप सब का प्यार हूँ, आप सब का भाई हूँ, आप सब का बेटा हूँ, आप सब के अशिर आप किसी को गाली दो, ये कौन सब है ने भाई, आप गाली दो दोगे तो मैं आपको बहुत प्यार करूँगा, जी सोरी नहीं, और जो पौन भीया को चाहने वाले लोग हैं, आप अगर मुझे गाली दे देंगे, तो आपको ये वाड देंगे, ऐसा है क्या, हम दोनों के बिच में इसी कोई बाते नहीं है, हम दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं, आज भी मैं जाता हूँ या मिलते हैं, हम दोनों भाई हैं, अगर आप मुझे प्यार करते हैं, तो आप भी उनको बड़े भाई ही मानिये, हम सब भजपूरी के एक लोग हैं, हम हैं, सारे कलकार आप सब के प्यारे हैं, तो इसलिए मैं आप सब सरी क्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप ऐसे हरकते मत करिये, आप लोग भाई हैं, और आप उनको भी अपना बड़ा भाई मनिये, क्योंकि मैं मानता हूँ, अगर आप मुझे प्यार करते हैं, तो मैं उनको बड आपकी बहन होई हमारी बहन आपकी जैसे हम आप सब की बहनों को अपनी बहन मानते और मानना क्या है आप हैं वो हमारी बहने हैं हम किसी को किसी गाने को लेकर और हम अलग मोर दे यह कहां का इंसाफ है आई प्यार करने का मतलब यह थोरी हुआ है प्यार करने का मतलब यह नही आप मेरे भाई हैं और वो मेरे बड़े भाई हैं तो मेरे बड़े भाई का मैं चाहता हूँ कि आप सम्मान करिए आप उनका भी गाना खुब सुनिए हमें भजपूरी को आगे करना है ना हमें भजपूरी को बढ़ाना है यहां एक दुसरे के विबाद में अपने भजपूर Gharjireन ही होता है वो कहीं ना कहीं मेरे Gharjireन है उनको देखकर मैं बढ़ा हुआ हूँ मैं छोटा था तो उसादमी को अपना आदर्स बना के मैं यहाँ तक कहुंचा हूँ मैं छोटा था जब उनके गानु को पहुता है आज मैं उनके सामने बैठता हूँ तो मुझे लगता है कि मैं अपने बड़े भाई के गोद में बैठा हूँ प्यार ले रहा हूँ और आप लोग उनका नमर आप फेस्बुक पे डालते हो मेरा नमबर उनके फैस्बूक पे डालते हैं क्यों हम दोनों को आप लड़ा दोगे और हम लड़ जाएंगे ऐसा तो है नहीं वो बड़े भाई हैं बड़े भाई ही रहेंगे मेरे आपके कहने से मैं उनको कुछ नहीं बोल सकता और आपके कहने से वो मुझे कुछ नहीं बोल सकते क्योंकि हमारे अंदर एक सम्मान की भावना है एक दूसरे के प्रती इज़त की भावना है और आप लोग पोस्टर चेंज कर देते हों उस गाने का रूफी बदल देते हो आप गाने तो सुनो कि गाना है क्या एक राइटर का नाम है जो कि आप भी जानते हो और आपने उसका रूप लग दे दिया एक गलत है आप लोग पुजनिये हो आप लोग इश्वर हो हम दोनों भाईयों के और हम दोनों भाई उमें कोई ऐसा भी बाद नहीं है यार हम दोनों भाई एक दूसरे को बहुत मुहबबत करते हैं वो आदमी मुझे अपने बेटे की तरह मानता है और उनका हूँ भी मैं क्योंकि मैं बहुत छोटा हूँ उनसे वो मेरे आदर्स हैं वो गारजियन है यार प्लीज अगर आप मुझे प्यार करते हैं अगर थोड़ी सी भी आपको लगता है कि नदे यार हम खेसारी को प्यार करते हैं तो आप उनके भी गाने को सुनो उनको भी प्यार दो वहाँ आप पमंद सिंग को मत सुनो क्यासी को गाली देंगे गलत बात है और मैं कुछ यूटूबरों की भी बात बोलूँगा ये बेमतलब की चीज़े आप लोग जो फैलाते हो कुछ यूटूबर जो हैं जिनको बोलने भी नहीं आता है यार बोलना तो पहले सीख लो कि भासा इस्तमाल कैसे किया जाता है और आप एक चाइनल चला रहे हो आप एक समाज की आईना बनके अपने आपको परमोट कर रहे हो और आप इस टाइब के आपको बोलने तक नहीं आता है जुबान में वो आपके पास वो लफज नहीं है जा आप किसी को समबोधित कर दो अच्छे से भासा आपके अच्छे नही है और आप अपने आपको यूटूबर बोलते हो और कुछ भी बोलते हुआ ये गलत है आप मेरे लिए किसी को गाली दोगे तो मैं बहुत खुश हो जाओंगा ऐसा नहीं है आप समाज के आईना हो आप सब लोगों को सोचना पड़ेगा कि नहीं हमें भजपूरी भासा को आगे करना है मेरे भजपूरी भासा को बढ़ाना है किसी एक इंसान के लिए आप किसी एक इंसान को गाली क्यों आपको पता है उस इंसान की हमियत मेरे नजर में क्या है और मेरे दिल में क्या है आज बड़ी दूख के हिसा मने बड़ा दूख हुआ मोजे आज यार कि आप किसी भी गाने को अलग भी बात दे दे तो क्या तरीका है आप गाने को गाने के हिसाब से नहीं सुन सकते हैं सोचने के लिए बहुत कुछ सोच सकता है आदमी साथ में चलने वाली लड़की हमारी स्रिप गल्फेंड नहीं होती है हमारी मा भी हो सकती है, हमारी बुगा भी हो सकती है हमारी बेटी भी हो सकती है और आप उसका रूप अलग कुछ दे दो गलत है ये, प्लीज रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अगर आप मुझे प्यार करते हो, तो मैं कह रहा हूँ कि आप उन्हें भी प्यार दो, क्योंकि मैं उस इंसान को बहुत प्यार करता हूँ, आप किसी भी गाने को अलग रूपो ना दो, उस आदमी की छबी जो मेरे दिल में है, एक इशुवर की तरह है, वो मेरे बड़े भाई है, बहुत छोटा था यार, तब से में उसी आदमी को सुनता हूँ, और भजबुरी के एक ऐसे पुरुष है, वो कि जादू है उस आदमी के अंदर, और मैं छोटा भाई हूँ, तो मेरे अंदर भी हो जादू कुछ न कुछ तो होगी, जो आप मुझे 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 देते हैं, और उनका असिरबाद हमें हमेशा मिलता ह तो इसलिए मैं आप सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि अपने लॉंग्विज को सुधारी, आप किसी की मा को गाली दोगे, किसी की बहन को गाली दोगे, आपकी भी बहन है, आपकी भी मा है, ये सब गलत चीज़े हैं, फ्लेज मैं आप सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आप लोग मंदिर के ऐसी मुर्ती हो जिस पे हमारा सरधा का हमारे संगीत का हमारे गाईकी का फूल चड़ता है ऐसे मत करिये आप लोग जो लोटस से मेरा गाना रिलिज हुआ है मैंने पोस्टर ठीके मैं मुझे लगा जे मैं तो गाना ही गाया हूँ मुझे इतना बात नहीं थी कि आप लोग इस चीज़ को इतना बढ़ा कर दोगी कि खेसारी रही है ट्रेंडिंग में पौन रही है पेंडिंग में इसका मतलब यह नहीं यार अगर मेरे वो राइटर का नाम नहीं होता तो वो डालते ही और मैं तो पोस्टर देखा भी नहीं मैं कहीं और था मुझे आज सुबह पता चला कि पोस्टर को ऐसे ऐसे कर दिया गया है तो प्लीज यार आप लोग भाई हो यार आप मंदिर में रहने वाले भगवान हो अमारे लिए एक प्रेमिय और प्रेमिका के गठा मेंने गाया है कि तुम मेरे जीवन में सबसे उपर हो मेरे जीवन में कोई भी आएगा तो वो नीचे ही रहेगा तो वो सारी चीजे हैं आप लोग उनको भी बड़ा भाई मानों में क्योंकि मैं मानता हूँ अगर आप मुझे प्यार करते हैं तो आप उनको भी उतना ही प्यार दो जितना आप मुझे करते हो इस भासा को आप लोग पिलेज गंदा मत करो अपने जुबान से और अपने ल मत करो गाने को गाने के हिसाब से सुनो ना आप बस यही रिक्वेस्ट करने आया था प्लेज आप लोग ऐसा मत करो आप अगर उनको गाली दे सकते हो तो मुझे भी दे सकते हो तो आप इसका मतलब फैन नहीं हो आप फैन होते तो ऐसे हरकत नहीं करते आप परमूट करो जिसको करना है आप मुझे करते हो आप प्यार आपका मिलता है शरवाद मिलता है सम्मान करता हूं मैं बट आप भजपुरी भासा को देखकर सुनो ना केसी पड़ोगार इंसान को देखकर मत सुनवा उस भासा के लिए सुनो ना